So hello guys and welcome back to amazing video from NEET UG in 10 channel. अभी जो है हम लोग बात करने वाले हैं about Platyhelminthes. So we have already talked about the phylum Porifera, phylum Coelenterata and phylum Ctenophora. आज प्लेटीहेलमिन्थस के बारे में एनसीईआरटी ओरिएंटेड फैक्ट्स को जानने की कोशिश करते हैं और अपने कॉन्सेप्ट्स को you know और क्लैरिफाई करते हैं और बेटर बनाते हैं, जिससे कि हम लोग neet 2020 में, neet 2021 में अपने सारे कॉन्सेप्ट्स को बेहतर तरीके से यूटिलाइज कर सके to answer the questions in the exam. So these are some credentials of mine. You can have a look if you want. Otherwise, let's proceed. You can also get connected to us via Unacademy's learning app. This app is available on Google Play Store. You just have to install it. You just have to click on Get Subscription. और जैसे ही आप लोग Get Subscription पर क्लिक करेंगे, you will be getting all our subscription packages on your screen. यहाँ पर I recommend you कि आप एक साल या दो साल के पैक ऑप्ट करें। क्यों? क्योंकि आपको कंपैरेटिवली सस्ते पड़ते हैं और सेकंड आप इन्हें कभी भी आसानी से पास ऑन कर सकते हैं to any of your sibling और to any of your junior. समझ लीजिए आप एक महीने का एक पैक उठाते हैं, Vipin नाम का कोड लगाते हैं, 10% आपको डिस्काउंट मिलता है, तो भी आपको 5400 रुपए पर मंथ देने होंगे। लेकिन यहीं पर अगर आप दो साल का पैक उठाते, Vipin नाम का कोड अप्लाई करते, 10% डिस्काउंट पाते, तो आपकी मंथली एफिशिएंट कॉस्ट डिक्रीज होकर 1300 रुपए के आसपास पहुंच जाती है। यानी कि आपकी मंथली कॉस्ट को आप लोग 5 गुना तक कम कर सकते हो just by taking a larger pack. इसीलिए मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप Vipin कोड लगाकर एक बड़ा पैक ऑप्ट करें, जिससे कि आपको 10% डिस्काउंट मिल पाए, मेरे सारे के सारे नोट्स मिल पाए फॉर एफिशिएंट प्रिपरेशन। इसके साथ साथ आपको मेरा एक साल का फ्री मेंटोरशिप प्रोग्राम भी मिल जाएगा और कुछ स्टूडेंट्स को, कुछ जो स्टूडेंट जो सबसे पहले एनरोल करेंगे उन्हें मेरी बुक की हार्ड कॉपी मिल जाएगी, जिसकी कॉस्ट अराउंड 800-900 रुपए के आसपास होने वाली है। सो वो हार्ड कॉपी बुक आपको फ्री में मिल जाएगी, ऑथर कॉपी आप लोगों को मिल जाएगी। सो प्लीज मेक श्योर कि आप इस कोड का बेहतर इस्तेमाल करें और मुझे मेरे Telegram channel या इंस्टाग्राम हैंडल पर बता दें कि सर मैंने आपका कोड यूटिलाइज किया है। अब बात करते हैं यार अबाउट प्लेटीहेलमिन्थस। सो सबसे पहली बात तो इन्हें प्लेटीहेलमिन्थस बोला गया। प्लेटी यानी प्लेट लाइक, और आपकी प्लेट कैसी होती है? प्लेट का सरफेस एरिया तो ज्यादा रहता है, लेकिन आपकी प्लेट की जो मोटाई है वो काफी कम रहती है as compare to that diameter. Similarly यहां पर इन्हें प्लेटीहेलमिन्थस के साथ साथ आपका फ्लैट वॉर्म भी बोला जाता है। फ्लैट वॉर्म इन्हें क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये डोर्सो वेंट्रली फ्लैट होते हैं, यानी इनकी बॉडी सप्रेस्ड या अप्रेस्ड होती है। कैसे? कि समझ लीजिए आपने टेप देखी होगी, राइट? सो टेप की मोटाई बहुत पतली रहती है, लेकिन उसकी लेंथ बहुत ज्यादा रहती है, उसकी चौड़ाई भी काफी बार अच्छी खासी रहती है, लेकिन उसकी मोटाई बहुत पतली रहती है। ओके, सो यहां पर क्या हुआ, उसी तरीके से ये ऑर्गेनिज्म भी अप्रेस कर दिए जाते हैं या फिर नॉर्मली अप्रेस्ड ही होते हैं, किए नहीं जाते। सो इनकी भी शेप जो है टेप जैसी रहती है और इसीलिए इन्हें फ्लैट वॉर्म बोला जाता है। जैसे कि यहां पर यहां पर आपको ये ऑर्गेनिज्म ऐसा दिखाई दे रहा है जैसे कि किसी ने टेप को खोल दिया हो और उसके बाद वो टेप क्रैम्बल हो गई हो। सो यहां पे ये जो है इसे आप टेप वॉर्म बोलते हैं, okay, which is a very good example of flat worms. Okay, इसके साथ साथ ये क्या होते हैं, एंडोपैरासाइट होते हैं, यानी कि पैरासिटिक होते हैं। ये आपकी बॉडी के अंदर रह के न्यूट्रिशन डेराइव करते हैं और आपकी बॉडी पर ही खाने पीने के लिए डिपेंड करते हैं, क्योंकि अगर ये किसी और की बॉडी के अंदर रहेंगे तो इनमें कुछ मॉडिफिकेशंस होना जरूरी है जो कि इन्हें किसी और की बॉडी के अंदर सर्वाइव करने में हेल्प करें। समझ लो अगर आप किसी बड़े जानवर की बॉडी में जा रहे हो और वहां पर आपको खाना पीना खाना है तो आपको कुछ सकर्स की जरूरत पड़ेगी जिससे आप न्यूट्रिशन को सक कर पाओ। आपको कुछ ना कुछ हुक्स की जरूरत पड़ेगी जिससे आप उस बड़े से ऑर्गेनिज्म की किसी भी बॉडी पार्ट पर हुक लगाकर अटैच हो पाओ। जैसे कि समझ लीजिए कोई एंडोपैरासाइट है जो लीवर के पास जाना चाहता है, तो ब्लड स्ट्रीम से जैसे ही वो लीवर के पास पहुंचेगा वैसे ही वो लीवर पे हुक के थ्रू जुड़ जाए, ये बहुत एसेंशियल होता है। एंड सकर्स उस लीवर के टिश्यू पर लगाकर वो वहां से न्यूट्रिशन को सक करे, that is also very important. यानी कि जो पैरासिटिक फॉर्म्स होते हैं उनके अंदर अडेप्टेशन होना बहुत जरूरी है खाने पीने की चीजों को लेकर और सर्वाइव करने के तरीकों को लेकर। तो ये बहुत ही ज्यादा अडेप्टिव रहते हैं, इनमें अलग-अलग तरीके के जुगाड़ प्रेजेंट होते हैं। सो, इनकी बॉडी जो रहती है प्लेटीहेलमिन्थस की डोर्सोवेंट्रली फ्लैट होती है, इसीलिए इन्हें फ्लैट वॉर्म्स बोला जाता है। These are mostly endoparasite, okay, यानी ज्यादातर ये दूसरे ऑर्गेनिजम्स के अंदर ही मिलेंगे तो एंडोपैरासाइट बोला गया। पैरासाइट का मतलब किसी और पर डिपेंड करने वाले। सो ये एनिमल्स में पाए जाते हैं और ह्यूमन बीइंग्स तक में भी पाए जाते हैं, जैसे कि आपका लीवर फ्लूक, ये आपका लीवर फ्लूक है, तो ये ह्यूमन बीइंग्स तक के अंदर भी आपके एंडोपैरासाइट हो सकते हैं। फ्लैट वॉर्म जो है बायलेटरली सिमेट्रिकल होंगे, क्योंकि रेडियल कौन कौन था, रेडियल आपका था सीलेंट्रेटा, टीनोफोरा और अडल्ट इकाइनोडर्म, इनको छोड़ के जितने भी थे सारे बायलेटरल, सो प्लेटीहेलमिन्थस भी उसमें आ गया। सिमेट्रिकल होते हैं ये, ओके, सो बायलेटरली सिमेट्रिकल हो गए। ट्रिप्लोब्लास्टिक, यहां से आपके ट्रिप्लोब्लास्टिक की शुरुआत हो जाती है। पॉरीफेरा, सीलेंट्रेटा और टीनोफोरा आपके डिप्लोब्लास्टिक थे, दो जर्म लेयर्स थी, यहां पर ट्रिप्लोब्लास्टिक है यानी मीजोडर्म यहां पर आ गई है। एसिलोमेट, क्योंकि इनमें करेक्ट सीलोम नहीं प्रेजेंट होती। इनके बाद जो राउंड वॉर्म्स आएंगे वो सूडोसिलोमेट होते हैं, और उसके बाद जो आपके फर्दर फाइलम्स आएंगे वो सिलोमेट होते हैं, लेकिन प्लेटीहेलमिन्थस में आपकी ट्रू सिलोम प्रेजेंट नहीं होती। ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन यहां पर देखे जाने को मिलता है। सीलेंट्रेटा और टीनोफोरा में टिश्यू थे, पॉरीफेरा में आपका, अ, you know cell aggregated plan था, और उसके बाद यानी कि प्लेटीहेलमिन्थस के बाद आपको ऑर्गन सिस्टम देखने को मिल जाएगा। हुक्स और सकर्स यहां पर प्रेजेंट होते हैं, दोनों के मैंने ही आपको फंक्शन बता दिए हैं।
Some of them absorb nutrient from the host directly through their body surface, क्योंकि इनका बॉडी सरफेस इतना पतला होता है, टेपवर्म है क्योंकि ये, सो यहाँ पर जो है इनका टेप लाइक बॉडी है, बहुत पतला है, तो वस्कुलरिटी यहाँ पर होती है और उस पतले से सरफेस के थ्रू ये आसानी से न्यूट्रिशन जो है अपनी बॉडी के सरफेस से डायरेक्टली ही ले लेते हैं। स्पेशलाइज्ड सेल यहाँ पर ऑस्मोरेगुलेशन और एक्सक्रीशन के लिए प्रेजेंट होते हैं, जिन्हें आप फ्लेम सेल बोलते हो। सो अगर कोई बोले एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या है प्लेटीहेलमिन्थस का, ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है, तो ये आपके फ्लेम सेल्स होते हैं। ओके, सो फ्लेम सेल यहां पर एक्सक्रीशन में हेल्प कर रहे हैं। एक्सक्रीशन मतलब अनवांटेड मटेरियल को बाहर निकालना और चीजों की कॉन्सेंट्रेशन को रेगुलेट करना, तो कहीं ना कहीं ये ऑस्मोरेगुलेशन में भी हेल्प करेगा। सेक्सेस जो है यहां पर सेपरेट नहीं होती, ओके, यानी ये आपके एक में ही प्रेजेंट होंगे दोनों सेक्सेस। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है, इनके अंदर फर्टिलाइजेशन होगी, यानी कि गैमेट का फ्यूजन इनकी बॉडी में ही होगा। डेवलपमेंट जो है इनका काफी सारे लार्वल स्टेजेस के थ्रू होता है। जैसे अगर आप बात करो लिवर फ्लूक की, तो सर्केरिया, मेटासर्केरिया, रेडिया, मिरासिडियम, स्पोरोसिस्ट, पांच अलग-अलग तरीके के लार्वा जो है प्लेटीहेलमिन्थस में आपको देखने को मिल जाते हैं। और कुछ मेंबर्स होते हैं जैसे कि प्लेनेरिया, इसका नाम आपने बहुत सुना होगा। ये जो प्लेनेरिया है ये ट्रू रीजनरेशन शो करता है, यानी कि इस प्लेनेरिया की बॉडी जो कि कुछ ऐसी दिखाई देती है, अगर आपने इस प्लेनेरिया की बॉडी को काट दिया इंटू टू पार्ट्स, तो ऊपर वाला पार्ट नया प्लेनेरिया बना लेगा और नीचा वाला पार्ट जो है ये भी आपका नया प्लेनेरिया बना लेगा। So there is high potential of regeneration in case of planaria. Examples है यहाँ पर टीनिया दैट इज टेपवर्म और Fasciola that is liver fluke, जो कि दोनों यहाँ पर दिखा रखे हैं, टीनिया और liver fluke. So I hope कि आपको ये बेसिक बेसिक चीजें पसंद आई होंगी और समझ में आई होंगी। If you really enjoyed this lecture then please make sure कि आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें एंड हमारे साथ बने रहें, जुड़े रहें। Vipin नाम का कोड आप लोग यूज कर सकते हो to take the Unacademy Subscription, और आप मुझे बता सकते हो मेरे Telegram channel पे या फिर मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे। जो चैनल का ऑफिशियल टेलीग्राम लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो प्लीज मेक श्योर कि आप चैनल को सपोर्ट करें और बने रहें हमारे साथ। Thank you so much guys, lots of love.